Hello and welcome friends, स्वागत है आप सभी का YouTube channel Masters in Ethical Hacking पे। तो गाइज आज मैं आपको बताने वाला हूँ whatsapp से जुड़े कुछ ऐसे मेथड्स के बारे में जिनके बारे में जानकर आप अपने whatsapp account को सिक्योर कर पाएंगे। इसी के साथ आप जान पाएंगे कि आजकल hackers ऐसी कौन सी टेक्निक्स का इस्तेमाल कर रहे हैं जिनकी मदद से वो आपके whatsapp account को एक्सेस कर लेते हैं, तो और हम उस चीज़ से बच कैसे सकते हैं। तो गाइज़ ये वीडियो सभी के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है। इसी के साथ मैं आप लोगों को कहना चाहूँगा कि ये वीडियो हो सकता है कि इसमें से बहुत सारी चीज़ों के बारे में आप में से काफ़ी सारे लोग पहले से जानते हों, लेकिन इस तरह का जो वीडियो है ये उन सभी लोगों को ध्यान में रखकर बनाया गया है जो cyber security, ethical hacking जैसे फील्ड्स में बिल्कुल न्यू हैं, जो नहीं जानते कि एक जो कॉमन मेथड्स होते हैं hackers द्वारा यूज़ किए जाने वाले कि उनसे बचे कैसे। तो आज ये वीडियो जो है उन सभी लोगों के लिए है। काफ़ी कुछ आप लोगों को जानने का मौका मिलेगा और एकदम जेन्युइन और लिजिट वेज पे आज हम बात करने वाले हैं। कंप्लीट वीडियो एजुकेशनल पर्पज़ के लिए है, तो कुछ भी आप इसका मिसयूज़ ना करें, ये बिल्कुल बात आपको ध्यान में रखनी है। तो सबसे पहले गाइज मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि hackers आजकल कर क्या रहे हैं, जैसे कि फेक लॉगिन पेज। ज़्यादातर जो hackers हैं वो whatsapp का या बहुत सारे जो सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं उसका एक फेक लॉगिन पेज बना लेते हैं जो कि बिल्कुल ओरिजिनल ऑफिशियल वेबसाइट की तरह लगता है। अब इस तरह की चीज़ों को पहचाना कैसे जा सकता है, मतलब आप ये कहेंगे कि भाई identify कैसे करें। तो गाइज़ मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि जो ऊपर एड्रेस लिखा होता है, जनरली आपको वो एड्रेस देखना होगा। एड्रेस पे जो भी नाम लिखा हुआ है, जैसे कि मान के चलिए whatsapp डॉट कॉम है, whatsapp सपोर्ट है, कई बार मिलता जुलता नाम लिखते हैं, ओरिजिनल नाम नहीं मिलेगा। एक तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। दूसरा जो कनेक्शन है वो एच टी टी पी है या एच टी टी पी एस है। अगर H T T P S connection है तो वो सिक्योर है, लेकिन सिक्योर होने का मतलब ये नहीं है कि वो लिजिट है। आपको नाम भी चेक करना चाहिए कि जो नाम लिखा हुआ है वो प्रॉपर whatsapp का ही ओरिजिनल नाम है या किसी दूसरी कंपनी से भेजा गया है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट रखता है। अब सवाल आता है कि ठीक है, हमें नाम से identify कर लिया फेक है, बचना कैसे है इस तरह की चीज़ों से। तो गाइस देखिए, इस तरह का अगर कोई भी पेज आपके पास आता है तो जनरली hackers इस तरह के मेथड्स का इस्तेमाल करते हैं आपका कोड लेने के लिए। तो ऐसा कोई भी पेज आए जिसमें कोड देना पड़ रहा हो, आप बिल्कुल भी कोड को एंटर ना करें। अगर आपने कोड एंटर किया तो आपके लिए काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। इन सब के अलावा अपना जो whatsapp account है उसके अंदर टू स्टेप वेरिफिकेशन वाला ऑप्शन ऑन करके रखें। मैंने पहले भी बोला था कि हो सकता है आप में से ये मेथड्स कुछ लोग जानते हो, अच्छी बात है, लेकिन जो लोग नहीं जानते ये वीडियो उन लोगों के साथ शेयर करें ताकि वो अपने आप को सिक्योर कर सकें। नंबर टू मेथड्स बात आती है फेक वेरिफिकेशन एसएमएस। आपके फ़ोन पे एक एसएमएस आएगा जिसमें शायद हो सकता है hackers ने लिखा हो कि भाई हम whatsapp टीम से बात कर रहे हैं, आपके सपोर्ट के लिए बात कर रहे हैं, हमने एक कोड भेजा है ताकि आपके अकाउंट को सिक्योर किया जा सके, लेकिन वास्तव में वैसा होता नहीं है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि whatsapp कभी भी आपका जो वेरिफिकेशन कोड है मैसेज के ज़रिए नहीं मांगता है, यानी whatsapp की टीम आपसे कभी भी कोड नहीं मांगेगी। तो इस बात पे आपको यकीन नहीं करना है और कोड जो है वो कभी भी किसी के साथ शेयर नहीं करना है। नंबर तीन स्टेप पे ज़्यादातर लोग क्या करते हैं कि आजकल आपका फ़ोन ले लिया और कुछ एप्लीकेशंस आ रही हैं जिनकी मदद से आपका जो क्यू आर कोड होता है, whatsapp में एक ऑप्शन होता है, यानी कि आपका जैसे आपने देखा होगा वेब से आप अटैच हो जाते हैं अपने whatsapp फ़ोन से, तो ऐसे ही वो लोग क्या करेंगे, आपके जो अकाउंट है उसे स्कैन कर लेंगे और स्कैन करने के बाद आपका जो whatsapp है वो दूसरे के फ़ोन में चल जाएगा। तो आपको करना क्या है कि कभी भी जो क्यूआर कोड है या इस तरह की जो चीज़ें हैं वो एक तो शेयर नहीं करनी है किसी के साथ भी। अपना जो whatsapp के अंदर एक ऑप्शन आता है लिंक्ड डिवाइसेस, जब आप सेटिंग्स में जाकर चेक करेंगे लिंक्ड डिवाइसेस तो वहाँ आपको पता चलेगा कि आपका whatsapp कहीं और तो नहीं चल रहा है। तो ऐसी कंडीशन में आपको क्या करना है, आपको करना है log out of all devices, यानी अगर ऐसा आपके साथ हो रहा है तो आप लॉग आउट ऑल डिवाइसेस कर दीजिए और साथ ही साथ टू स्टेप वेरिफिकेशन ऑन कर लीजिए, और अगर ऑन है तो बहुत कम चांसेस हैं कि ऐसा आपके साथ हो पाएगा। ये नंबर चार मेथड की बात करते हैं, फेक सपोर्ट कॉल्स। आजकल बहुत सारे स्कैमर या hacker इस तरह का भी ट्रिक लगाते हैं कि वो आपके पास whatsapp टीम से बात करने के लिए बोलेंगे, तो वो कहेंगे, अपने आप को ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे कि जैसे वो whatsapp की कंपनी से बात कर रहे हैं, बिल्कुल, और आपकी जो पर्सनल डिटेल है या कोड वगैरह है वो मांगेंगे। तो ये कभी भी फ़ोन कॉल पे आप लोगों को शेयर नहीं करना चाहिए। इससे बचने का सिंपल और आसान तरीका सिर्फ यही है, एक तो आप इस तरह की चीज़ों से बचें, क्योंकि जैसे कि मैं बार-बार बता चुका हूँ कि कभी भी whatsapp की जो टीम है वो आपकी जो पर्सनल डिटेल्स हैं वो कभी नहीं मांगती, कोड वगैरह कभी नहीं मांगेगी आपसे। तो आपको ये कभी किसी को नहीं देना चाहिए, चाहे कोई कुछ भी कह रहा है। टू स्टेप वेरिफिकेशन अच्छा ऑप्शन है ही खास। नंबर पाँच आता है मेलिशियस लिंक। कई बार जो hackers हैं या अटैकर्स हैं वो क्या करते हैं, आपके पास फिशिंग लिंक भेज देते हैं, कोई एप्लीकेशंस वगैरह का लिंक भेज देंगे, या कोई फ्री सर्विस का लालच आपको देंगे, या कोई इनाम वगैरह का लालच देंगे, प्राइज़ वगैरह, इस तरह की चीज़ें। तो आपको इस तरह के लिंक पे कभी भी क्लिक नहीं करना चाहिए। हमेशा जो यूआरएल आपको मिलता है, यूआरएल का मतलब है लिंक, जो लिखा होता है H T T P W W dot com वो लिखा होता है, उसे आप identify करें। identify करने के बाद आप उसे देखें, एक वेबसाइट होती है अनसॉर्टन, वहाँ से उस शॉर्ट लिंक को पूरा जैसे ही आप उसे ओपन करेंगे तो असली जो वेबसाइट है वो सामने आ जाएगी। और बचने के लिए आपको क्या करना है, कभी भी इस तरह के सस्पिशियस लिंक पे क्लिक नहीं करना है। गाइस लिंक तो देखो बहुत काफ़ी गलत चीज़ हो सकता है कि किसी भी लिंक पे आप क्लिक कर दें, क्योंकि लिंक पे क्लिक करने से बहुत सारे काम या बहुत सारी परमिशंस ऑटोमेटिकली आप लोग दे देते हैं, तो ये बिल्कुल नहीं करना चाहिए। लिंक पे क्लिक मत करो। ऐसी इस तरह से अगर आपके पास कोई भी लिंक आता है तो आप उसे ब्लॉक कर दें, ये सबसे बेहतरीन तरीका हो सकता है। और एंटी मलवेयर टूल्स या एंटीवायरस जो है वो आप अपने फ़ोन में इंस्टॉल करके रखें तो भी इस तरह की चीज़ों से बच सकते हैं। नंबर छः पे आता है फेक whatsapp एप्लीकेशंस। बहुत सारे अभी देखो जो टेक्नोलॉजी डे बाई डे बढ़ती जा रही है, तो अभी क्या करने लगे हैं कुछ लोग, या साइबर क्रिमिनल्स की अगर मैं बात करूँ तो वो बिल्कुल whatsapp की तरह का मिलता जुलता सेम एप्लीकेशन बना लेते हैं। अभी वो लोग फ़ोन करेंगे, फ़ोन करके आपको बोलते हैं कि भाई हम जो है whatsapp टीम से बात कर रहे हैं और हमने इस नया सॉफ्टवेयर लॉन्च किया या कुछ भी मतलब आपको भरोसा दिलाने के लिए कहेंगे और आपको फोर्स करेंगे कि आप हमारी जो एप्लीकेशन है ये डाउनलोड कर लो। तो गाइज़ ऐसी कोई भी एप्लीकेशंस आपको डाउनलोड नहीं करनी चाहिए बिना जानकारी के। और देखिए जब आपके में whatsapp है और आप whatsapp चलाना भी चाहते हैं और डाउनलोड करके भी चलाना है तो देखो ऑफिशियल वेबसाइट से आप डाउनलोड कर सकते हैं या गूगल प्ले स्टोर पर whatsapp की आप देखो कितने डाउनलोड्स हैं। देखो हो सकता है whatsapp की तरह के बहुत सारे मिलते जुलते आपको मिल भी जाएँ, लेकिन आपको देखना क्या है कि डाउनलोड्स कितने ज़्यादा हैं। जिसके ज़्यादा डाउनलोड्स हैं वहाँ से आपको आइडिया लग जाएगा, रिव्यूज़ से आपको आइडिया लग जाएगा कि ये लिजिट एप्लीकेशन है या फिर उसकी हिस्ट्री से आपको पता लग जाएगा ये कब क्रिएट की गई है, लिजिट है या फेक एप्लीकेशन है, तो आप उससे पता लगा सकते हैं। दूसरा, जितनी भी फेक एप्लीकेशंस हैं आप ऐप जो इंस्टॉल्ड होती हैं वहाँ जाके चेक कर लें कि कोई मलिशियस एप्लीकेशन तो नहीं है। अपनी डिवाइस को एंटीवायरस से स्कैन रखें हमेशा और टू स्टेप वेरिफिकेशन इस केस में भी काफ़ी अच्छा ऑप्शन आपके लिए हो सकता है। आपके जो ज़रूरी पासवर्ड्स हैं उन्हें हर पंद्रह से तीस दिन के अंदर चेंज करें। ये प्रिकॉशंस हैं जिससे आप बच सकते हैं। एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा गाइज, नंबर सेवन पे हम देखते हैं कि आजकल पब्लिक वाईफाई और फ्री वाईफाई का लालच बहुत ज़्यादा लोगों को अट्रैक्ट करता है, तो ये भी आपके लिए एक परेशानी खड़ी कर सकता है। इससे identify करने का सबसे आसान तरीका है, सबसे पहली बात तो आप पब्लिक और फ्री वाईफाई से कनेक्ट ना हो, ये सबसे बेस्ट ऑप्शन है। फिर भी अगर आपको कनेक्ट होना पड़ जाए तो आपको बहुत सोच समझ कर, अगर आपको लिजिट लगे, जेन्युइन कोई चीज़ लगे तभी आप करें, अदरवाइज़ ना करें। और कोई सस्पिशियस एक्टिविटी लगे तो आप अपने भी जितनी भी लॉगिन्स चीज़ें हैं उन्हें डिसकनेक्ट कर दें, इंटरनेट से ही डिसकनेक्ट कर दें अपने आप को, यानी फ़ोन को डिसकनेक्ट कर देंगे, इंटरनेट बंद कर देंगे तो आपकी प्रॉब्लम काफ़ी हद तक सॉल्व हो जाएगी। और वीपीएन जैसे कनेक्शंस का आप इस्तेमाल करेंगे तो ये भी आप लोगों के लिए एक प्लस पॉइंट हो सकता है। तो किसी भी सेंसिटिव एप्लीकेशंस को नहीं चलाना है, टू स्टेप वेरिफिकेशन ऑन रखना है, मैलिशियस लिंक्स और पासवर्ड्स पे क्लिक नहीं करना है। ये कुछ कॉमन स्टेप्स थे जिनके बारे में आप लोगों को पता जरूर होना चाहिए। तो फिलहाल इस वीडियो में जानेंगे हम सिर्फ इतना ही। ऐसी ही बेहतरीन और ज़बरदस्त इन्फॉर्मेशन के लिए देखते रहिए YouTube channel Masters in Ethical Hacking. Thank you friends, good bye.